केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी स्रिमान नरेंदर सिंग जी तोमर, स्रिमती स्मृती रानी जी, भाई पुर्श्वतम रुपाला जी, कैलास चौधरी जी, स्रिमती दिवास्त्री चौधरी जी, फूर्ड एन एग्रिकल्चर और्रनेशन के प्रतनी दिगण, अन्य महानुभाव, और मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, वर्ल फूल डे, के आउसर पर आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना हैं, दुनिया भर में, जो लोग कुपोशन को दूर करने के लिए, लगातार काम कर रहे हैं, मैं उन सभी को भी बहुत बहुत बधाई देता हूं, भारत के हमारे किसान साथी, हमारे अन्नदाता, हमारे कृशी वज्ञानी, हमारे आंगनवाडी और आशा कारिकरता, कुपोशन के खिलाब आंदोलन का एक बहुत बड़ा हमारा मजबूत किला है, मजबूत आधार है, इन्होंने अपने परिश्रम से जहां भारत का अंडभंडार भर रखा है, वहीं दूर सुदूर गरीब से गरीब तक पहुचने में सरकार की बहुत मदद की है, इन सभी के प्रयासों से ही भारत कुरोना के इस संकटकाल में भी कुपोशन के खिलाब मजबूत लड़ाई लड़ रहा है, साथियों, आज Food and Agriculture Organization के लिए भी एक महत्व का दीन है, आज इस महत्वपूर संगठन के 75 वर्ष पूरे हुए है, इन वर्षों में भारत सहीत पूरी दुनिया में एफ़े ओने कृशी उत्पादन बढ़ाने, बुखमरी मिटाने और पोशन बढ़ाने में बहुत बड़ी भूमी का निभाई है, आज जो 75 रुपिय का विशेज सिक्का जारी किया गया है, वो भारत की 130 करोड से अधिक जनता जनादन की तरप से आपकी सेवा भावना का सम्मान है, एफे ओ के वर्ल्ड फूर्ड प्रोग्रेम को इस वर्स का नोबल सांती पुरश्कार मिलना भी एक बहुत महत्वपूर्ण सिमाचिन है, और भारत को खुशी हैं कि इसमें भी भारत की साजेदारी और भारत का जुड़ाव बहुत ही आइतिहासिक रहा है, हम सब जानते हैं, डॉक्टर मिने रंजन सेन, जब एफे ओ के डाइरेक्ट जनरल थे, तब उनके नित्रुत्व में ही वर्ल्ड फूर्ड प्रोग्रेम शुरू किया गया था, डॉक्टर सेन ने अकाल और भुख्मरी का दार्द बहुत करीब से महसूस किया था, पॉलिसी मेकर बनने के बाद उन्होंने जिस व्यापकता के साथ काम किया, वो आज भी पूरी दुनिया के काम आ रहा है, वो जो बीज बोया गया था, आज उसकी आत्रा नोबेल प्राइज तक पहुँची है, साथियों, एफे ओने बिते दशकों में कूपोशन के खिलाब भारत की लड़ाई को भी बहुत नद्दिक से देखा है, देश में अलग-अलग स्तर पर कुछ विभागों द्वारा प्रयास हुए थे, लेकिन उनका दाइरा या तो सिमीत था या टुकडों में बिखरा पड़ा था, हम जानते हैं, छोटी आयू में घर्बधारन करना, शिक्षा की कमी, जानकारी का अभाव, सुद्ध पानी की परियाप्त सुविदा न होना, स्वच्चता की कमी, ऐसी अनेक वज़ों से, हमें वो अपेक्षित प्रणाम नहीं मिल पाए थे, जो कुपोशन के खिलाब की लड़ाई में मिलने चाहिए थे, मुझे गुजरात मैं मुख्यमंत्री के रूप में सेवा करने का आउसर मिला था, तो इन तथ्थों को मैंने ध्यान में रखते हुए वहाँ पर नेक नई योज़नाओं पर काम शुरू किया था, आखिर दिक्कत कहां है, नतीजे क्यों नहीं मिल रहे हैं, और नतीजे कैसे मिलेंगे, इसका एक लंबा अनुभव मुझे गुजरात में मिला, उन अनुभवों को लेकर, जब 2014 में मुझे देश की सेवा करने का मोका मिला, तो मैंने नए सिरे से, पूरे देश के अंदर कुछ प्रयासों को प्रारम्ब किया, हम इंटीग्रेटेड एप्रोच लेकर के आगे बढ़े, होलिस्टिक एप्रोच लेकर के आगे बढ़े, तमाम सायलोज को समाप्त करके हमने एक मल्टी डाइमेंशनल बहु आयामी राननीती पर काम शुरू किया, एक तरफ नेशनल न्यूट्रिशन मिशन शुरू हुआ, तो दूसरी तरफ हर उस फैक्टर पर काम किया गया, जो कूपोशन बढ़ाने का कारण था, बहुत बड़े स्थर पर परिवार और समाज के व्योवार में परिवर्तन के लिए भी काम किया, स्वच्छ भारत मिशन के तहट भारत में ग्यारा करोड से ज़्यादा सवचालाई बने, दूर दराज वाले इलाकों में सवचालाई बनने से जहां स्वच्छता आई, बहीं डायरिया जैसी अनेक ब्यमारियों में भी कमी देखने को मिली, इसी तरह मिशन अंद्र धनूश के तहट घर्भवती माताओं और बच्चों के टिका करण का दायरा भी तेजी से बढ़ाया गया, इसमें भारत में ही तैयार रोटा वाइरस, इस रोटा वाइरस जैसे नए टिके भी जोड़े गए, गर्भावस्ता और नवजात सिश्व के पहले एक हजार दिनों को धान में रोटते हुए, मां और बच्चे दोनों के नूट्रेशन और कैर के लिए उसके लिए भी एक बड़ा अभियान शुरू किया गया, जल जीवन मिशन के तहट गाउं के हर घर तक पाइप से पीने का पानी पहुचाने के लिए तेजी से काम चल रहा है, आज देश की गरीब बहनों बेटियों को एक रुपिय में सेनिटेशन पैड्स उपलब्द कराए जा रहे हैं। इन सब प्रयासों का एक असर ये भी है कि देश में पहली बार पढ़ाई के लिए बेटियों का ग्रॉस एन्रॉल्मेंट रेशियो बेटों से भी ज़्यादा हो गया है। बेटियों की शादी की उचीत उम्रक क्या हो ये ताय करने के लिए भी जरूरी चर्चा चल रही है। सात्यों कुपोशन से निपटने के लिए एक और महत्वपुण दिशा में काम हो रहा है। अब देश में ऐसी फसलों को बढ़ावा दिया जा रहा है जिसमें पौश्टिक पदार्थ जैसे प्रोटीन, आयरन, जिंक इत्यादी ज़्यादा होते हैं। मोटे अनाच, मिलेट्स जैसे रागी, ज्वार, बाजरा, कोडो, ज्वंगोरा, बारी, कोटकी इन जैसे अनाच की पैदावर बढ़े, लोग अपने भोजन में इने शामिल करे, इस और प्रयास बढ़ाए जा रहे हैं। मैं आज FAO को विशेश धन्यवाद देता हूँ, कि उसने वर्ष 2023 को इंटरनेशनल यर ओप मिलेट्स गोशित करके भारत के प्रस्ताव को पुरा समर्थन दिया है। साथियों, भारत ने जब अंतरराष्टिय योग दिवस का प्रस्ताव रखा था, तो उसके पीछे भी सर्वजन हिताय, सर्वजन सुखाय की ही भावना थी। जीरो मिजेट में होलिस्टीक वेल्डेस का मंत्र भारत विश्व के सभी देशों तक पहुचाना चाहता था। वर्ष दोहजार तेईश को इंटरनेशनल येर ओफ मिलेट गोशित करने के प्रस्ताव के पीछे भी हमारे दिल में वही भाव है, उसी भावना को लेकर के हम आये हैं। इससे भारती नहीं विश्व भर को दो बड़े फाइदय होंगे। एक तो पौश्टिक आहार प्रोथ्षाइद होंगे, उनकी उपलब्दता और बड़ेगी। और दूसरा, जो छोटे किसान होते हैं, जिनके पास कम जमीन होती हैं, सिंचाही के साधन नहीं होते हैं, बारिस पर निर्भण होते हैं, ऐसे छोटे छोटे किसान उनको बहुत लाब होगा। ये छोटे और मंजोले किसान ज्यादा अतर अपनी जमीन पर मोटे अनाज ही उगाते हैं, जहाँ पानी की दिक्कत हैं, जमीन इतनी उपजाओ नहीं हैं, वहाँ भी ये मोटे अनाज की पैदावर किसानों को बहुत मदद करती हैं। यानि International Year of Millets का प्रस्ताव, पोशन और छोटे किसानों की आए दोनों से जुड़ा हुआ है। साथियों, भारत में पोशन अभ्यान को ताकत देने वाला एक और अहम कदम आज उठाया गया है। आज गेहूं और धान सहीत अनेक फसलों के सत्रा नए बीजों की वराइटी देश के किसानों को उपलब्द कराई जा रही है। हमार यहां अक्सर हम देखते हैं कि कुछ फसलों की सामान्य वराइटी में किसी न किसी पौश्टिक पदार्थ या माइक्रो नूट्रियंट की कमी रहती है। इन फसलों की अच्छे वराइटी बायो फोर्टिफाइड वराइटी इन कमीयों को दूर कर देती हैं। अनाज की पौश्टिकता बढ़ाती है। बीतवे वर्षों में देश में ऐसी वराइटी ऐसे बीजों की रिसर्च और डेवलोप्मेंट में भी बहुत प्रसंशनिय काम हुआ है। और मैं इसके लिए अग्रिकल्चर उनिवर्सिटी सभी वज्ञानिक, क्रशी वज्ञानिक उनको बहुत बढ़ाई भी देता हूँ। 2014 से पहले जहां इस प्रकार की जिरफ एक बैराइटी किसानों तक पहुँची। वही आज अलग अलग फसलों की सत्तर, सेवन जीरो, सेवन जीरो बैयो फोर्टिफाइड वराइटी किसानों को उपलब्द है। मुझे खुशी है कि इसमें से कुछ बायो फोर्टिफाइड वराइटी स्थानिय और प्रारंबिक फसलों की मदद से विक्सित की गई है। साथियों, बीते कुछ महिनों में, पूरे विश्व में, कोरोना संकट के दौरान, भुखमरी, कूपोशन को लेकर अनेक तरह की चर्चाएं हो रही हैं। बड़े से बड़े एक्षपर्स अपनी चिन्ताएं जता रहे हैं कि क्या होगा, कैसे होगा, इन चिन्ताओं के बीच भारत पिछले साथ आठ महिनों से लगभग असी करोड गरीबों को मुप्तराशन उपलब्द करा रहा है। इस दोरान भारत ने करीब करीब देड़ लाग करोड रुपिय का ख़द्यान गरीबों को मुप्त बाटा है। और मुझे आध है कि जब यह अभ्यान शुरू किया जा रहा था तो इस बात का विशेश द्यान रखा गया कि चावल या गेहों के साथ साथ दाल भी मुप्त मुहया कराई जाए। गरीबों के प्रती, खाद्य सुरक्षा के प्रती यह आज के भारत का कमिट्मेंट है। और अमेरिका की कूल जन संग्या से भी ज़्यादा है, लेकिन कई बार हम रोजाना के जीवन में एक बड़ा ट्रेंड मिस कर देते हैं। फूर्ड सिक्यूरिटी को लेकर भारत ने जो किया है, उस मामले में भी कुछ ऐसा ही हुआ है। मेरे कुछ प्रस्ण है, जिससे जो हमारे इंट्रनेशनल एक्सपर्ट्स हैं, उन्हें एसास होगा कि भारत ने इस दिशा में क्या हासिल किया है। क्या आप ये जानते हैं कि साल 2014 तक सिर्फ 11 राज्यों में फूर्ड सिक्यूरिटी एक्ट लागू था और उसके बाद ही ये पूरे देश में प्रभावी तरीके से लागू हो पाया। क्या आप जानते हैं कि कुराना के खारण जहां पूरी दुनिया संगर्श कर रही हैं, वही भारत के किसानों ने किस बार पिछले साल के प्रोडक्शन के रिकॉर्ड को भी तोड दिया। क्या आप जानते हैं कि सरकार ने गेहूं, धान और दाले सभी प्रकार के खाज़्दान्य की खरीत्य अपने सारे पुराने रेकॉर्ड तोड दिये हैं। क्या आपको ये पता हैं कि पिछले साल के छे महने की इसी अवदी की तुलना में, एसेंचियल एग्रिकल्टरल कॉमोडिटीज के एक्सपोर्ट में 40 परतिसत से ज्यादा की बढ़ोत्री हुई हैं। क्या आपको पता हैं कि देश के 28 राज्यों और केंद्र सासित प्रदेशों में खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करने वाला वन नेशन, वन राशनकार सिस्टीम लागू हो चुका है। साथियों, आज भारत में निरंतर ऐसे रिफॉर्म्स किये जा रहे हैं जो ग्लोबल फूड सिकुरिटी के प्रती भारत के कमिट्मेंट को दिखाते हैं। खेती और किसान को ससक्त करने से वहां से लेकर के भारत के पब्रिक डिस्टुबिशन सिस्टिम तक में एक के बाद एक सुधार किये जा रहे हैं। हाल में जो तीन बड़े क्रिशी सुधार हुए हैं वो देश के अग्रिकल्चर सेक्टर का विस्तार करने में किसानों की आए बढ़ाने में बहुत महत्वपूर्ण कदम है। साथियों, हमार यहाँ एपी एमसी की एक ववस्ता सालों से चल रही है, जिसकी अपनी एक पहचान है, उनकी अपनी एक ताकत भी है। बीते छे साल में देश की इन करशी मंडियों में बहतर इन्फास्टर्टर तयार करने के लिए डाई हजार करोड रुपे से अधिक्का निवेश किया जा चुका है। इन मंडियों में आईटी इन्फास्टर्टर तयार करने के लिए भी सैंकडो करोड रुपे खर्च किये गए हैं। किसानों को लागत का डेड़ गुणा दाम MSP के रुप में मिले इसके लिए भी अनेक कदम उठाए गए हैं। साथियों MSP और सरकारी खरीद देश की food security का एहम हिस्सा है। इसलिए इसका बैज्ञानिक तरीके से अच्छी से अच्छी ववस्ता के साथ अच्छा सा अच्छा प्रबंदन भी हो और ये आगे भी जारी रहें। ये बहुत आवशक हैं और हम इसके लिए प्रतिबद्ध हैं। नए विकल्पों से ये जरूर होगा कि देश के जो छोटे किसान, किसान मंडियों तक पहुंच ना होने के कारण, पहले मजबुरी में बिचोनियों को अपनी उपज बेचने के देते थे। अब बाजार स्वयम छोटे छोटे किसानों के दरवाजे तक पहुंचेगा। इसे किसान को जादा दाम तो मिलेंगे ही, बिचोलियों के हटने से किसानों की भी राहत मिलेगी। और आम खरीदारों को भी, सामान्य कंजुमर को भी लाब होगा। यही नहीं, जो हमारे युआ हैं, वो एग्रो स्टार्ट अप्स के रूप में किसानों के लिए आधू के व्यवस्ताएं बनाएं। इसके लिए भी नए रास्ते खुलेंगे। छोटे किसानों की और से संगठन भी मार्केट के साथ मोलभाव कर सकेंगे। मैं एपियोस छोटे किसानों का जीवन वैसे ही पदलने वाले हैं, जैसे दूद या फिर चीनी के ख्षेतर में कोपरेटिव मुवमेंट से गाओं में महिलाओं के सेल्फ हेल्फ मुवमेंट से सार्थक बरलाव आए हैं। साथियों, भारत में अनाज की बरबादी हमेशा से बहुत बड़ी समस्या रही है। अब जब Essential Commodities Act में संसोधन किया गया है, इससे स्थितियां अवश्य बदलेगी। अब गाओं में बहतर infrastructure बनाने के लिए सरकार के साथ साथ दूसरों को भी ज़्यादा मोका मिलेगा। इसमें भी हमारे FPO's की भूमी का एहम रहने वाली है। सरकार ने हाल में एक लाग करोर रुपिय का infrastructure fund लौँज किया है। इस fund से FPO's भी गाओं में supply chain और value addition capacity तयार कर रहे हैं। साथियों जो तीसरा कानून बनाया गया है वो किसान को फसलों के दाम में होने वाले उतार चड़ाव से भी राहत देगा और खेती में नई technology को भी बढ़ावा देगा। इसके तहट किसान को जादा विकल्ब देने के साथ ही उसे कानूनी रुप से समरंक्षन देने का भी काम किया गया है। जब किसान किसी private agency या उद्योग से समझोता करेगा तो बुवाई से पहले ही उपज की कीमत भी तय हो जाएगी। इसके लिए बीज, फर्टिलाइजर, मशिनरी सब कुछ समझोता करने वाली संस्ता ही देगी। एक और महत्पपुन बाद अगर किसान किसी कारण से समझोता तोड़ना चाहता है तो उसको कोई जुर्माना नहीं देना होगा। लेकिन अगर किसान से समझोता करने वाली संस्ता समझोता तोड़ती है तो उसे जुर्माना बरना पड़ेगा। और हमें ये भी ध्यान रखना है कि समझोता सिर्फ उपज पर होगा। किसान की जमीन पर किसी भी प्रकार का संकट नहीं आएगा। यानि किसान को हर प्रकार की सुरक्षा इन सुधारों के माध्यम से सुनिस्षित की गई है। जब भारत का किसान ससकत होगा उसकी आय बढ़ेगी तो कुपोशन के खिलाब अभियान को भी उतना ही बल मिलेगा। मुझे विश्वास है कि भारत और एफे ओ इसके बीच बढ़ता तानमेल इस अभियान को और गति देगा। मैं एक बार फिर आप सभी को एफे ओ को 75 वर्ष होने पर बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ। आपकी भी प्रगति हो और विश्वकां गरीब से गरीब देश, विश्वकां गरीब से गरीब नागरीक, रोज मना की जिन्दगी की इन संकटों से मुक्ति प्राप्त करें। इसी कामना से पूरी शक्ति के साथ विश्व समुदाय के साथ काम करने के हमारे संकल्प को दोहराते हुए मैं फिर एक बार बहुत सुपकामनाई देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।